नमश्गार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है। दोस्वों अगले 10 दिनों के अंदर गरों में कुछ ऐसे बड़े बदला हो रहे हैं। गरों की कुछ ऐसे इस्तिती बन रही है। जिन के कारण आपको कुछ भव इस्तियां देखने को मिल शक्ति है। लेकिन दोस्वों आपको बता दें किनिका जमिदार भी आप खुद रहने वाले are जै दोस्वों आपको बता दी किश में की जो च्टति होगी इनके श्रास आपको लाब होगा। लेकिन दोस्तों यश्मी अंत्राल में आप किशी में भटक शकते हैं और यहरा भटक ना आपके आनवेले शमय को भी खत्रे की घंटी दे शकता है जे दोस्तों गर आप इन शवी शिप बचना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और सुरूश ल मिलने वाली है तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और सुरूश लेकर अंतर तक देखें उस्ते पहले दोस्तों जोई भग्त वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय माताद लिखेगा ग्रोजी का सीधा जिरबात पर आपकरेगा त दिया पर हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर्स लेड़ कर लें तो एँडियो को प्राणर्म करतें दोसों याश में कड़ी मेहनत और प्रिक्षा का शमय होगा याश में आप अपनी दिंचरिया में कुछ बदलाव लाने का प्रयाश कर रहे हैं वे आपके लिए फायदे मन भी शाविद होंगी कुछ शमय आत्म केंद्रित होकर अपने बारी में चिंतन में शमय को एधित करें आपको कई उलजय वे शवालों काई में जवाब प्राफ्त होगा शादि अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोसों याश में आकारण ही मनुन में कुछ उदासी जीसी स्थिती भी रह सकती है पेसे कि उदारी शमय लेंदे ना करें दोसों याश मी इन बातों पर आपको ध्यान रखना चाहिए नएदी की शमद्यों के शाथ किज भी परकार की गलत फ्यमी उत्पन होने से आप सी संब्ध भी खराब हो चकते हैं योजनाएं बनाने के शाथ साथ उन्हें कारी रूप देना भी आपके लिए यश्मी आवश्र होंगी तो दोस्तों यश् खर्च भी होगा लेकिन जिसके दोवरा जिवन शेली में आरही बदलाव भी आपको नजराएगा तो परिवार के लिए किशी को आपके शायता की जरुत भी हो शकती है तो उनको मदद करने शिव पहले आपको अपनी शमता को पाचालना चाहिए क्यों दोस्तों यह आपके आर्थी तृती में भी कमिया शकती है आपके आर्थी तृती में भी गिरावटा शकती है तो दोस्तों जितना आपके पास छमता है जितना आप चाहा सकते हैं कि इतना हम देश सकते हैं इतना मदद कर सकते हैं तो दोस्तों उतना ही आप यह मदद करें इस गुप्रान दोस् कित्तों और प्रेशनल्टी को निखारने काशन होगा और इनमें काफी हद तक आपको प्लब्धी भी हाशिन होगी प्रतु दोस्तों अपने एहम के ऊपर नेंतर रखें इस बात पर आपको गौर करें और इसके वज़ाशी आपको जो है मान आने होशकती है तो दोस्तों एश में आपको बता दें कि मन में बढ़ात तनाव आपके लिए तकलिप का कारण होगा यह जो समय है किसी विश्य में सोच्टेश्व में आपको यह ध्यान रखना है कि केवल आप अपने विचारों में ही खो रहे हैं जिसके वज़शे आपको प्रस्तिती में कटना यां नजर करना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यह जो समय होंगे आपको बता दें कि समाजिक विदिया में आपका दिखता श्रमे भी वतित होगा परिवार में चल रही अश्वस्ता को दूर करने के लिए आप कुछ महत्पुन कदम भी यह में उठाएंगे किसी सुप चमित्यों का आश्रबाद आप पर शुप कमने आपको वर्दान की तरह मैसुष होगा पड़ुस्यों के शाथ किसी प्रकार की अन्रबन रह शक्ती है तो दोस्तों संब्दों में खटास ना आने दें किसे से बातचित करते शुमें अपने शब्दों का जो है इस इस रुप से ध्याम र दिन चरह के लिए जो समझें दोस्तों आपको बता दें कि हर बात और हर निरले में शमल कर आगे बढ़ने पर यश में आपको जो है सफलता प्रात होगा अभी तक आपने जो भी लक्षी रखे थे उनके बारे में अलुकन किया भी जाएगा दोस्तों आपकी वज़े से किस दोस्तों आपको पता दें कि अपने ही बारे में सोचें तथा अपने लिए ही काम करें इस बात पर आपको यश में ध्यान देना चाहिए आपको कोई महत्पुन उप्लाब्दी भी यश में हासिल होने वाली है कुछ पारिविरिक विवाद भी सुल्जाने के लिए शमय कुछ भी होगा यश में बहुत अधिकि सोच वज़ार करके अपने कारियों को अन्जाम दे किसी की वजह से दिश्रिया अस्तवियत भी हो शकती है तो दोस्तों यश में शावधान रेना होगा इसको पांदोस्तों यश में आपके लिए समयोगी आपको पता दें कि आपका दोबरा यश्मी की भी जाएंगे आपको क्योवल ध्यान और अगरता से अपने लक्ष को प्राप्त करने की कोशिज करनी है इसको बनाओं दोसों यश्मी अगर आपके केरियर को लेकर बात किने अर्थात आपके वह वह शांए की तो दोसों यश्मी अपनी कारश्मता को बारे भारे भी आने की वज़श्य आपकी जमिदारी भी बढ़ सकती है इश्कुप्रावाय। में आपके करिए सबहोंगे व्यक्तिकत बातों के वज़श्य काम को नज अंदाज भी यश्में किया जा सकता है। तो दोस्तों यश्मी इन पर ध्यान दे इसके साथ ही दोस्तों यश्मी आपके वाईशाय के लिए जिसमें होंगे आपको बता दे कि पारिवर वहस्ता के वजर्शे भी बिजनस में ज्यादा ध्यान भी आप यश्मी नहीं दे पाएंगे परंदो दोस्तों क्रमचारियों का शयोग कारी छेतर की वहस्ता को उचित बना कर रखेगा जमिन ज्यादा श्रमणदी वह शाय में कोई भी डिल खरतेश में अच्छी तरस से उन्हें जांच परतार जरूर कर ले दोस्तों ये आपके केरेट के लिए इसमें बहुती महत्पून शायुद होंगे और काम से समद्धित प्रत्न भी इसमें आपको बढ़ाने होंगी जिसके वज़त से आर्थिक आवक भी बढ़ेगी और आपकी जो आर्थिय इसमें शुदरने वाली है इसको प्रान दोस्तों ये इसमें आपके केरेट के लिए जिसम होंगे आपको बता दे कि दोस्तों कारेट छितर में नविकरन शमंदी कुछ योजनाए बनेगी और ये बदलाव आपके लिए आपके बिजनस के कामों में शफलता देगा दोस्तों अपनी महत्पुन चीजों की देखवाल स्वेंक करें दोस्तों पर पिश्वास करना इसमें आपके लिए ज़्यादा ठीक नहीं होगा दोस्तों साइधर शमंदी बिजनस में योजनापत तरीके से काम करना आपके लिए लाब दाग रहेगा परदू यह भी ध्यान रखें कि छोटी से लपरवाई से कोई बड़ा ओडर भी हान से निकल सकता है या फिर डिल केंसील भी हो सकती है तो दोस्तों येस में लापरव कि मौज मस्ती में शमी बरवाद ना करें तथा अपने केरियर फर आपको दिहान देना चाहिए साथी दोस्तों येस में आपके निदले की प्रति पार्टनर की नाराजगी भी थोड़ी शी बढ़ सकती है कभी के बेश्चा हो शकता है इसको पर दोस्तों येस में आपके ल अश्कुल हो सकता है लेकि दोस्तों कोशिस अर करेंगे तो यह भी हो शकता है इसको प्रांद दोस्तों येस में अपनी किसी भी समस्याक को जिवन साथी अत्वा घर के अनुभवी व्यक्ति से अवश्य से शेयर करें आपको उचित शमाधान भी प्राप्त होगा बच्चे अपनी पढ़ाय के प्रती जो है सजक रहें उनका आपको येस में ध्यान रहना चाहिए इसको प्रांद दोस्तों येस में आपके लव लाइफ प्लीज समोंगे दोस्तों आपको बता दे कि पती पत्री के बीच किसी वज़े से थोड़ी बात ब्यात भी हो शकती है क्योंको दोस्तों बदलते गरों की चाल में ये भी प्रवाव आपके जोन पर देखने को मिलेंगे दोस्तों बेहतर होगा कि एक दूसरे की भावनों को समझे और अपना शमार करें दोस्तों एक दूसरे का शमान ही दोनों की प्रेम शमानों को और भी मदू रखेंगे प्रेम शमान आपके लिए खुले वाब में शमी बिताना भी आपके मन को प्रश्कता देगा इसको प्रावन दोस्तों यश्मी आपके स्वास्त लिए उसे महोंगे आपको बदा दे कि किसी परकार की चोट लगने या फिर गिरने जिसी असनका भी लग रही है शावदान रहें तदा बहतर होगा कि वहां का परियोग यश्मी आपको ना करें इसको ब्रावन दोस्तों यश्मी आपके स्वास्त के लिए ही बहतर होगे